हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू सैंग साइल आज हम नेल वार्प या नेल स्टीकर का रिव्यू करने जा रहे हैं एंड इस नॉट स्पॉंसर वीडियो इसमें आपको मिल जाता है डबल एंडे टिप्स एस वीडियो में बताएंगे सबसे पहले यह हमें मिल जाता है एल्कॉहल पैड नेक्स यह हमारे पास नेल बफर जिससे आप अपने नेल्स को बफ करेंगे नेक्स है हमारे पास एक wooden stick जो आप इसे cuticle pusher भी बोल सकते हैं और ये हैं हमारे पास गर्जब के ही nail stickers चले इन्हें unboxing करते हैं फटाफट से और ये हैं आपके nail stickers ये जो हमारे पास wooden stick है इससे आपने cuticles को back side कर लेंगे जिससे हमारे nail sticker काफी इस तरीके से इसमें stick हो जाएंगे next हमें मिला है nail buffer इसके साइटा से अपने nails को buff करेंगे कुछ इस प्रकार से अब आपको alcohol pad से अपने nail को साफ कर लेना है जिससे ये इसमें कोई oil लगा होगा या कोई dirt लगा होगा वो रिमूव हो जाएगा अब आपको अपने nail के size का nail sticker चूज कर लेना है अब देख सकते हैं यह जो हमारे पस बीच वादा sticker है यानि कि जिसमें दिल बने हुए है वो हमारे एकदम nail के size का है तो आपको nail sticker को अपने नाकून पर कुछ इस प्रकार stick कर लेना है फिर आपको चाहिए होगा यह wooden wand यानि कि यह wooden stick इस से आप अपने nail पर कुछ इस प्रकार थोड़ा सा pressure दे सकते हैं nail sticker पर जिससे इसमें कोई bubble अगरा होगा तो वह नहीं रहेगा आप इसमें अपनी आपके पास में कोई भी transparent nail polish है तो आप इस nail sticker के ऊपर transparent nail polish लगाएगा जिससे थोड़ी मजबूती होगी वह बढ़ जाएगी अब हम UV nail lamp की सायता से अपने nail polish को सुखा लेंगे Nail polish सूखने के बाद आप क्या करेंगी हमारे जो extra sticker है उसको आप nail cutter से इस प्रकार remove कर लेंगे या काट लेंगे फिर आप nail buffer की सायता से अपने nails को थोड़ा सा बफ कर लेंगे जिससे थोड़ा सा clear लुक आ जाएगा यह nail sticker डिखने में काफी सुदर लगते हैं तो इनकी quality भी काफी अच्छी है So big thumbs up for this I hope आपको वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो like जरूर करें, comment जरूर करें and subscribe to stand style Thanks for watching